नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि एक जो मृत महिला है उसके शरीर के साथ अगर बलात्कार किया जाए, यानी कि उसकी डेथ हो गई है और डेथ होने के बाद उसके साथ बलात्कार किया जाता है, तो क्या वो अपराध की श्रेणी में आता है या नहीं। ये जो विषय है वो अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि हाल ही में ऐसा जजमेंट जो है वो कर्नाटका हाईकोर्ट के द्वारा दिया गया है, जिससे काफ़ी सारे सवाल खड़े होते हैं इंडियन पीनल कोड के ऊपर या हमारी कानूनी व्यवस्था के ऊपर कि इन सब चीज़ों को शामिल किया गया, क्यों नहीं किया गया, इन सब के ऊपर। साथ ही साथ एक टर्म और निकल कर आती है, Necrophilia. ये Necrophilia क्या होती है, क्योंकि कर्नाटका हाई कोर्ट ने इसका भी जिक्र किया है। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्या हुआ, कर्नाटका हाई कोर्ट ने हाल ही में कहा कि एक महिला के मृत शरीर के साथ अगर यौन संबंध कोई भी बलात्कार करता है तो वो बलात्कार की श्रेणी में आता ही नहीं है। देखिए 376 IPC की जो धारा है 376 376 जो बलात्कार से रिलेटेड है, वो इस चीज को आकर्षित करता ही नहीं है। मतलब कि अगर किसी ने किसी मृत महिला के साथ बलात्कार किया है तो वो उसको आकर्षित करेगा ही नहीं। क्यों नहीं करेगा, अभी हम बताएंगे। क्योंकि कर्नाटका हाई कोर्ट ने 375, 377 और भी काफ़ी सारे सेक्शन उनका हवाला देते हुए कहा है कि ये जो काम किया गया है वो 376 के तहत आता ही नहीं है और यहाँ पर बरी कर दिया गया है। यानी कि ये जो पुरुष था, जिस इंसान ने बलात्कार किया, उसको इस केस से बरी कर दिया गया है। अब यहाँ पर जिस तरीके का फैसला दिया गया, तो जो कर्नाटका हाई कोर्ट के चीफ जज जो जजेस थे उन्होंने कहा भी, बी वीरप्पा और वेंकटेश्वर नायक ने कहा कि केंद्र सरकार को मृतकों की गरिमा की रक्षा के लिए IPC में संशोधन करना चाहिए, बहुत ज़्यादा जरूरी है इस चीज़ में। तो हम एक बार जानते हैं कि पूरा मामला एक्चुअल में है क्या। देखिए 25 जून 2015 की बात है, एक 21 साल की महिला जो कंप्यूटर क्लास लगाकर लौट रही थी, उस पर एक अपराधी था रंगराजू, इसने हमला कर दिया। हमला किया तो पहले इसको मार डाला, फिर उसके शरीर के साथ बलात्कार किया। पुलिस ने चार्जशीट दायर की। चार्जशीट दायर करने के बाद सत्र यानी सेशन जज ने IPC की धारा 302, 376 के तहत हत्या और बलात्कार के अपराध को इस पे आरोप लगा दिए। अब सेशन जज ने पाया कि जो प्रोसिक्यूशन है उसने कहीं ना कहीं ये चीज साबित कर दी थी कि जो कत्ल जो था वो पहले किया गया और बलात्कार जो है वो बाद में किया गया। हालांकि इस रंगराजू को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई, साथ ही साथ 50,000 रुपये ये भी फाइन लगाया गया। ये था सिर्फ और सिर्फ मौत के लिए।
और यहाँ पर पीड़िता के शरीर के साथ जो बलात्कार किया उसके लिए 10 साल के लिए अलग से उसको कारावास और 25,000 रुपए की जुर्माने की सजा वहां पर सुनाई गई। अब ये सब चीजें की गई। अब जो प्रोसिक्यूशन था उसने ये साबित कर दिया कि हत्या पहले हुई थी, बलात्कार बाद में हुआ। तो ये जो चीज थी वो कर्नाटका हाईकोर्ट के सामने एक अपील डाल दी गई कि देखिए हमने ये तो चीज कर दी, मृत महिला के साथ आप बलात्कार करते हैं तो वो कानूनी रूप से गलत नहीं है, ये IPC के अंदर कोई ऐसी धारा ही नहीं है जो यहाँ पर जो है सजा दे सके, तो यहाँ पर सजा किस बात की दी गई। तो इसको लेकर जो प्रोसिक्यूशन है वो पहुंच गया हाई कोर्ट के अंदर। अब हाई कोर्ट ने क्या कहा, देखिए इंडियन पिनल कोड का सेक्शन 375 और 377, अगर आप इन जो सेक्शन है इनको आप ध्यान से पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि मृत शरीर को मानव या व्यक्ति रूप माना ही नहीं जाता। यानी अगर किसी की डेथ हो गई है तो उसको मानव या व्यक्ति माना ही नहीं जाएगा। अब वो मानव या व्यक्ति नहीं माना जाएगा तो यहाँ पर इसको आप सही से पढ़ा आपने जब पता चला कि मानव या व्यक्ति तो है ही नहीं, तो 376 उसके ऊपर लागू ही कैसी हो सकती है, क्योंकि वो तो किसी जिंदा व्यक्ति के साथ हो रहा है ना। लेकिन यहाँ पर तो मानव या व्यक्ति उसको माना ही नहीं गया। अगर आप उसको ध्यान से पढ़ते हैं, मृत का मतलब तो यही होता है, जिसके ये हाईकोर्ट के जो है वहां पर जजेस हैं उन्होंने ऐसा कहा। फिर साथ ही साथ उन्होंने कहा शरीर के जो मृत शरीर पर संभोग कुछ और नहीं बल्कि Necrophilia है, ये बात भी बोल दी सुप्रीम ये हाई कोर्ट ने, कर्नाटका हाई कोर्ट ने ये बात बोल दी। ये Necrophilia क्या है ये भी हम पढ़ेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इसको एक बार जांच लेते हैं। देखिए IPC की जो धारा 46 है, अदालत ने कहा मृत्यु का मतलब होता है मनुष्य की मृत्यु, इसलिए अदालत ने कहा कि बलात्कार एक व्यक्ति के साथ किया जाना चाहिए, मृत शरीर के साथ नहीं, क्योंकि मृत शरीर को तो हम मानव मान ही नहीं रहे। अदालत ने यह भी कहा एक मृत शरीर जो है वो बलात्कार का तो विरोध ऑब्वियसली वो नहीं कर सकता, ना ही उसे डर होता है कि उसको बहुत ज्यादा गंभीर चोट लग जाएगी। तो ये सब जो है वो अदालत ने बोली। इसके अतिरिक्त हाईकोर्ट ने एक बात तो जरूर बोली कि 1989 में केस हुआ था, सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था, उसका हवाला देते हुए ये बात भी बोली कि Pandit Parmanand Katara advocate versus Union of India के फैसले पर यह बात बोली गई, जिसमें कहा गया कि एक सभ्य दाह संस्कार सुनिश्चित करने के लिए राज्य पर एक कर्तव्य स्थापित करते समय एक मृत शरीर की गरिमा को बनाए रखा जाना चाहिए और उसका सम्मान किया जाना चाहिए। एक और बात हाईकोर्ट ने यह बात भी बोली, 2021 में राष्ट्रीय मानवाधिकार की आयोग ने एक एडवाइजरी जारी की थी, गरिमा को बनाए रखने और मृतकों के अधिकार की रक्षा, इस पर भी सलाह का आह्वान किया, जिसमें कहा गया कि शरीर के उपचार में कोई शारीरिक शोषण, यानी कि आप फिजिकल एक्सप्लोइटेशन नहीं कर सकते, डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, अगर किसी मृत शरीर को आप ले जा रहे हो उसके साथ आप कुछ भी भेदभावपूर्ण आप उसके साथ नहीं कर सकते, इसका भी उल्लेख उन्होंने किया। तो वहां पर यह बात बोली कि एक सभ्य और समय पर दफन या फिर जो भी एक रिलीजन के अकॉर्डिंग जो भी धार्मिक रूप से वहां पर जो चीजें की जाती हैं वो की जानी चाहिए उसके साथ।
अब बात करते हैं Necrophilia क्या है। देखिए रंगराजन जो है, एक मिनट ये चल नहीं रहा क्या, हाँ, कर्नाटक हाईकोर्ट ने बोला कि Necrophilia मृत्यु और मृत्यु को के साथ एक रोग, मतलब कि एक समझिए किसी किसी की मृत्यु कर दी। रंगराजू ने एक 25 साल की या 21 साल की जो लड़की थी उसकी हत्या कर दी। हत्या करने के बाद उसके अंदर एक ऐसा रोग है रंगराजू में Necrophilia करके, जिससे क्या है कि वो इस मृत शरीर की तरफ आकर्षित हो रहा है। अब आकर्षित क्या हो रहा है, कामुक आकर्षण हो रहा है इसको, कामुक आकर्षण हो रहा है इसको, ये Necrophilia है। अब ये Necrophilia जो एक तरीके से साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है। यहाँ पर सेक्स करना है, संभोग करना है, लेकिन वो एक होता है ना कि किसी को सेक्सुअल नेसेसिटी है, आदत है, वो नहीं। यहाँ पर जो शारीरिक संबंध बनाने वो गुस्से में या फिर एक्सपेरिमेंट तौर पे या फिर वासना जो है वो इस सब चीज का परिणाम होता है। अब क्या Necrophilia जो भारत में अपराध की श्रेणी में आता है या नहीं आता? अगर आता तो ऑब्वियसली केस ही हमारे सामने ना आता। तो ये जो है Necrophilia भारत के IPC के अंदर ही अभी तक ये डाला नहीं गया। हाँ, हालांकि बोला है कोर्ट ने कि इसको 297 के तहत जो है इन सब चीज को यहाँ पर डाला भी जाए। देखिए इंडियन एक्सप्रेस के साथ बातचीत करते हुए दिल्ली में स्थित क्रिमिनल जो लॉयर है आदित्य वाधवा, उन्होंने ये बात बोली कि देखिए निसंदेह Necrophilia के कार्य को आपराधिक न्याय ढांचे के दायरे में रखा जाना चाहिए। जो सेक्शन 377 है वो उद्देश्यपूर्ण व्याख्या देने के लिए एक मजबूत तर्क मौजूद भी है कि भैया इसको यहाँ पर डाला जाना चाहिए। देखिए 377 जिसमें बोला गया है कि जिसके अंदर आप प्रकृति के आदेश के खिलाफ शारीरिक संभोग को वो दंडित करता है, तो Necrophilia के अंदर ये सभी चीजें शामिल है। वो एक तरीके से अननेचुरलनेस है। देखिए आप नेचर के खिलाफ जा रहे हैं, अगर वो सब चीजें कर रहे हैं तो वहां पर वो कानूनी दंड माना जाएगा। यहाँ पर इस चीज में Necrophilia के अंदर ये सब चीजें शामिल भी हैं, तो निश्चित रूप से इसको 377 या फिर कि कहें कि IPC के अंदर इसको लाना जरूरी ही है। ये यहाँ पर बात बोली गई थी। तो उम्मीद है आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ठीक है, काफ़ी सेंसिटिव इशू है, काफ़ी सारे लोग बोलेंगे अरे ये कैसे हो सकता है कि एक मृत शरीर के साथ यहाँ पर बलात्कार कर दिया और सुप्रीम हाई कोर्ट ने उसको बरी कर दिया, ये तो बहुत ज़्यादा गलत है। देखिए जो चीज़ें आज की डेट में शामिल ही नहीं है उन चीज़ के ऊपर देखिए वो कैसे वो सब चीज़ों को लागू कर सकते हैं। धीरे धीरे उस वक्त जब ये कानून बना था उस वक्त किसी ने सोचा नहीं होगा ना कि ऐसा भी टाइम आएगा कि लोग ऐसी हरकतें करना शुरू करेंगे, ऐसे गलत काम करना शुरू करेंगे, इतने नीचे गिर जाएंगे कि वो इस हद तक चले जाएंगे। तो उस वक्त वो चीज़ें नहीं डाली गई होंगी। लेकिन आज की डेट में क्राइम इतना ज़्यादा हो गया है, इतना ज़्यादा खतरनाक हो गया है, इतना भयानक हो गया है कि वो सब चीज़ें डालने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत आ गई है। तो बस आज के लिए इतना ही था। फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ कहाँ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जब डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गया तो शेयर कर सकते हैं चैनल को भी, वीडियो को भी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.